नीट व जेईई एग्जाम पोस्टपोन्ड को लेकर 11 स्टेट के 11 स्टूडेंट ने Supreme Court में केस फाइल किया है। स्टूडेंट का कहना है कि कोविड 19 की सिचुएशन को देखते हुए सितंबर में होने वाली नीट व जेईई एग्जाम को आगे बढ़ाया जाए और जब भी एग्जाम ली जाए तब Exam centre इंक्रीज करते हुए हर एक डिस्ट्रिक्ट में Exam centre रखा जाए। इसमें स्टूडेंट की हेल्थ और बाकी प्रॉब्लम का भी जिक्र किया गया है। ये केस 6 अगस्त 2020 को फाइल किया गया था। Supreme Court द्वारा इसकी हियरिंग डेट अभी तक नहीं मिली है। जैसे ही इसकी हियरिंग डेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इसकी हियरिंग में जो भी आउटकम होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। दोस्तों, NEET Exam 13 सितंबर को होगा या नहीं होगा ये Supreme Court के डिसीजन पर डिपेंड करेगा। अभी इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया जा सकता, क्योंकि जब हम के Kcet exam की बात करें तो एग्जाम से पहले सभी सोच रहे थे कि एग्जाम पोस्टपोन्ड होगा, मगर ऐन वक्त पर हाई कोर्ट ने एग्जाम कंडक्ट करवाने की परमिशन दे दी। मेरी आपको यही सलाह है कि आप इस कंफ्यूजन से बाहर निकलें और अपने स्टडी में लगे रहें। आप 13 सितंबर की पूरी पूरी तैयारी रखें। अगर फर्दर पोस्टपोन्ड होगी तो आपको प्रिपरेशन के लिए और समय मिलेगा। मैं ये समझता हूँ कि काफ़ी स्टूडेंट की तैयारी अच्छी है और वो चाह रहे हैं कि एग्ज़ाम 13 सितंबर को ही हो, मगर अभी ये मामला Supreme Court में चला गया है तो हमें वेट करना पड़ेगा Supreme Court के डिसीजन का। लेकिन आपको अभी 13 सितंबर के अकॉर्डिंग ही प्रिपरेशन करनी है। तो दोस्तों, ये जानकारी थी नीट व जेईई के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके बारे में जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।